हाई फ्रेंद्स वेलकम डू माइड यूटूब चैनल तो फ्रेंद्स कल मैं नर्सरी गई थी और कल में बहुत सारे विंका के प्लांट लाई हूं क्योंकि पिछली बारी जो मैं विंका के प्लांट लाई थी उन में से 2-3 मर गए पता नहीं कैसे मर गए वो तो इसी लिए हम कल नर्शरी गए थे और विनका के प्लांट आया है विनका प्लांट की शॉपिंग किया हमने जैसे आप देख सकते हैं विनका प्लांट बहुत ही प्यारा प्लांट होता है उसको फूल होता है वो बहुत ही प्यारा होता है बहुत ही प्रिटी और सेविज प्लांट है, आड़ी प्लांट है, बारा महीने सर्वाइब करता है, तो इसलिए हमने सोचा हम विनका प्लांट लेते हैं, तो चलो मैं आपको दिखाती हूँ, जो जो मैंने विनका प्लांट लिए, उनके कलर दिखाती हूँ, उनकी हेल्थ दिखाती हूँ, तो च तो यह प्रवाइब नहीं थे जादा क्योंकि उन्हें भी अभी लगाए थे बट उनकी ग्रोथ बहुत अच्छी थी तो मैं ले आई बहुत यह अच्छे जिसे आप देख सकते हो यह वाइट है यह देखिए और यह जो है यह मैरून है आपको दिखिए रहोगा बहुत ही प् मरिजंट है और यह जो राइट जयसा है देखे पिंख और यह देखे यह जो औरइंज जयसा है यह आप देखिए सकते हो वह दून है यह पिछली बार इसने प्छले नहीं थे दो-तिरंत थे लेकिन इस बारी सारे लरत जो भी विंका की आते है अवेलिबल होते और ये हैं नर्स्री पे ये देखें ये प्रिंक है कितना प्यार है लायट बिंग और ये एक ही पैदा बचा हुआ था ये देखिए है यह देखिए हमने एक कलर के दो प्लांट ले लिए क्योंकि सेव करने के लिए ठीक रहता है जैसे ये और ये सेम कलर है दिख रहा होगा आपको और ये भी लिया ये देखे मैरून है ये जो ये वाला है ये देखे मैं आपको और दिखाती हूं ये देखे ये कलर भी लिया है पिंक इस जैसा है ये देखे light pink है फिर बीच में इसके है dark pink अच्छे है सारे पौदे healthy है इतना अच्छा जो size है इतना छोटा size उसके according ये ठीक है इसका health ठीक है ये देखे कितना प्यारा color है ये red चैसा है ये pink आ गया फिर से ये देखे और ये जो है ये peach है जैसे आप देख सकते हैं ये peach है और इसके जो अंदर है वो red है बीच में जो है बहुत ही अच्छा health देखे आप पौदो की बहुत अच्छी health है जैसे आप देख सकते हैं ये देखे ये red है बहुत ही प्यारा है सबसे जाजा जो color थाना वो ये वाला था ये वाला बहुत ही बिक्रा था बहुत से लोग परचेज कर रहे थे इसी color को क्योंकि ये color बहुत ही प्यारा लगता है दूर से attract करता है ये देखे ये merchant है ये भी color बहुत बिक्रा था बहुत लोग परचेज कर रहे थे इसको यह दिखे यह कलर तो नर्सरी पे बहुत ज़ादा था और हम हमेशा पंकज नर्सरी के जाते हैं क्योंकि हम उनके पक्के कस्टमर है तो वो हमें रेड भी कम देते और अच्छी क्वैलिटी भी होती है उनके प्नांच की तो हम उने से ही लेते हैं यह दिखे यह मैरून जैसा म था कलर लिए था थो इसीलिए हमने जो हमने 2-3 लिये चैशनी सूप जाते हैं यह क्या करते हैं सेव कर देते हैं यह दिया तोucky सेवेलिन फेंके दिया तो अंदेरा भी हो गया था और हम साड़े छे बज़े गए थे तो इसलिए मुझे टाइम नहीं मिला बनाने का बिल्कुल भी क्योंकि अंदेरा हो गया था और आप साड़े-ाप बज़े हम घर आये थे घर पहुंचे थे तो ममा की हेल्प की पापा ने पॉर्टिंग करने में पॉर्टिंन की यह रात को कि हमने हेंळे लगबन दस सब्सक्राइब 9 बज़े थे हमें यह करते एकरते हुए क्योंकि रात को इह ठीक रहे था क्योंकि ये शाम को तो हम लेट पहुंचे थे और जो सुबा अगर सुबा करते तो ये मर जाते क्योंकि वो मिट्टी में रखते नीचे ये सिमिंट है तो इसलिए मर जाएंगे ये और धूब इतनी पड़ रही है कि इनका सर्वाइब करना बहुत ही मुश्किल हो रहा है अलग शेड नहीं है मतलब इसे होते ना फेड हो जाते है कलर कुछ लेकिन हम हमीशा पंकज नर्सी तो हमें वह बेस्ट क्वेलिक्टी देते हैं बेस्ट प्राइस देते यह देखे यह वाले जो यह इसके तीन प्लांट ले आया है क्यूंकि बहुत ही प्यारा यह कलर यह भ मैरून है यह पिंक जैसे है यह मैरून है यह देखिए हेल्थ मीन की बहुत अच्छी है यह पिंक है और इनका एक का प्राइज है 20 रुपीज इच और हमें तो 15 रुपीज लगाए क्योंकि हम उनके पक्खे कस्टमर है तो इसलिए यह 20 रुपीज का है एक मतलब इच 20 रुपीज के है सदा बार का तो रेट कम ही होता है 20 यह 25 होता है कहीं कहीं 15 भी हो जाता है यह देखिए कितना प्यारा कलर है हेल्थ भी बहुत अच्छी है जैसे अब देख रहे हूं हेल्थ बहुत अच्छी है नीचे से अच्छी ग्रोथ हो रही इनकी तो मैं टोटल 17 प्लांट्स लाई हूं विनका के और मेरे पास और भी है तो मैंने सिर्फ कल विनका प्लांट की ही शॉपिंग किया है और बहुत अच्छी कोस्ट है बहुत अच्छी प्राइज है और हेल्थ भी बहुत अच्छी है तो मुझे क्वैलिटी बहुत अच्छी म जैसे आप देख रहे हो बहुत ही प्यारे प्लांस है विनका तो बहुत ही प्यार है और ममा को भी बहुत पसंद है इसमें कलर बहुत प्यारे प्यारे आते हैं मैं आपको एक कलर दिखाती हूं ठीक है यह देख सकते हूं यह मैं पिछली बारी लाई हूं यह देखिए इसका क तो बहुत ही प्यारा है ये देखिए कितना प्यारा कलर है बहुत ही प्यारा लग रहा है इसके सारे प्लांट ही बहुत ही प्यारे होते हैं इसके सारे प्लांट के जो कलर होते हैं वो भी बहुत ही प्यारे होते हैं मैं आपको दिखाती हूँ ये देखिए तो मैंने टोटल 17 प्लांच लेए जो पिछली बारी लिये थे उन में से मेरे दो-तीन मर गए पता नहीं कैसे मर गए लेकिन वो मर गए तो मुझे बहुत ही दुख हुआ तो इसलिए हमारे प्लैन बना कल ही बना कि हम जाएंगे और प्लांट लेंगे विनका के सिर्फ क्योंकि विनका अगर आप क्योंस हें कि अधिगुँ ये वो सूपा थो और सर्द्विंग मेंवी फूपूल्डळॉत चोटे लेकिन देता जरूरऔं गर्मियों में इसकी ग्रोष बहुत अच्छी होते हैं सर्द्विव में आप क्या कर देगे इसको कटिंग कर दीजे सबकी विनका प्लांटकी इसस सुबा भरके देना चीए इनको पानी इसे प्लांट सच्छे रहते हैं और अगर आप दिन में दोगे तो यह शौक डो जाएंगे तो इसलिए दिन में नाई दीजिए और शाम को और सुबा दीजिए यह देखें कितना प्यारा प्लांट है इसकी ग्रोथ मैं दिखाते हूं आ निकाल दीजिए आप क्योंकि उससे क्या होगा इसकी जो ग्रोथन पत्तों में जाएगी जो डैड है उनमें जाएगे और यलो पत्ते से इसका जो यह सुन्दरता जोती इसकी वो भी खराब हो जाएगी और यलो लीफ जो एक हो जाए वो सब को कर देती है तो इसलिए यह कितना प्यार है यह देखें बहुत ही प्यारे पारे कलर आते हैं मैं सारी लियाई हूं इस बारी तो अगली बारी मैं नहीं लाए थी बट इस साल में सारे लियाई हूं यह सब देख सकते हो बहुत रेड है पिंक है मैरून है मरजेंटा है लाइट पिंक है परपल है बहुत सारे प्लांत है अगली भारी मैं जब नरिसरी जाओंगी तो मैं पका तर इस बारि मैं नहीं बना पाई जैसे मैंने बताया कि हम इस शाम में खेज थे तो इसलिए लेकिन अब मैं जरूर से बनाऊंगी वीडियो समा प्लांट्स पे विद प्राइज ओके और बहुत ही बहुत ही अच्छे प्लांट है ये सच बताऊं तो मुझे ये मेरा फेवरेट प्लांट है इसके कलर बहुत ही प्यारा है और ये इसमें मतलब एक अलग सी शेड होती है जिसे मैं आपको दिखाती हूँ ये देखे बाहर से देखे ये देखो लाइट पिंग है और बीच में से ये डाग पिंग है तो ये शेड बहुत अच्छी लगती है फ्लावर्स में और इसमें बहुत ही ज़ादा होती है इसमें टमैटो जैसा जो रेड होता वो भी है ये देखे औरिंज दिख रहोगा बट ये ऐसे टमाटोरी रेड है ये देखे तो मैंने आपको सारे विन का दिखा दिए जो मैं लाई हूँ तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले बेल आइकन को प्रेस करना भी ना भूले इससे आपको मेरी सारे जो भी अपडेट्स हाते रहेगे नोटिफकेशन हाते हैगी मेरी वीडियो की तो प्लीज लाइक, शेयर और कमेंड करे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करे और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले और मेरे साथ जुड़े रहे तो अब मैं आपको मिलती हूँ नई वीडियो के साथ तो ओके बाइ फ्रेंड्स एंड टेक कियर बाइ बाइ बाइबस